गुड मॉर्निंग स्टूरेंट्स आपका आज इंग्लिश लिट्रेचर का टर्न है जिसमें हमारे स्टोरी है आज की सरकस और चैप्टर है 11 लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को एक स्टोरी सुनाई थी जिसमें की हाउस के बारे में बताया था कि किस तरीके के हाउस थे प्रे रैबिट्स की स्टोरी थी उनके बारे में मैंने आपको समझाया था स्टोरी सुनाई थी और इसका वॉक्प पर आपको सेंड कर दिया था आज की हमारे स्टोरी है सरकस के उपर और चैप्टर है 11 ओके तो अभी हम यह स्टार्ट करते हैं आप लोगों को ये मैं सुनाती हूँ सभी बच्चे मेरे संग मैं इसको सुनेंगे अच्छे से और समझेंगे ये बच्चो सरकस आप सभी बच्चों ने देखा होगा सरकस क्या होता है क्या क्या उसके अंदर किया जाता है कौन कौन होते हैं सरकस में ये सारी चीज़े से स्टोरी में भी है और आपक एक बार इसका शॉट मैं बता देती हूं क्या लिका हुआ है This conversation is about a circus scene ये जो conversation है conversation means जो ये बातचीत हो रही है इस story में ये एक circus के बारे में हो रही है circus का हिंदी में meaning होता है एक ऐसा कर्तब का मैदान ठीक है कर्तब का मैदान उसको हम बोलेंगे circus It shows how children enjoy in a circus इसमें ये दिखाया जा रहा है कि कैसे बच्चे enjoy करते हैं मतलब खुश होते हैं वो circus को देख कर ठीक है अब आगे इसमें क्या है story में वो हम आप पड़ते हैं Mr. Jan and Mr. Yadam are going to circus जो Mr. Jan और Mr. Yadam हैं वो जा रहे हैं circus के लिए ठीक है सरकस देखने जारहे है they are with their children वो अपने बच्चों के साथ में है this is the सरकस अब पताए जारा है यह एक सरकस है Mr.Yadav and Akash are here अब यहां पर Mr.Yadav और Akash है Mr.Jain and Shaila are here टू और Mr.Jain and Shaila भी यहां पर है कहां पर सरकस में अब उन लोगों की क्या चल रही है, बाची चल रही है, conversation चल रहा है, वो कैसे चल रहा है, वो यहाँ पर अभी हम पढ़ रहे है, Mr. Yadav, जो Mr. Yadav है, वो बोल रहे है, आकाश, look at the joker, आकाश से बोल रहे है, कि joker की तरफ देखो, यह है joker, ठीक है, आकाश बोला, पापा, there is one joker, he is fat, आकाश ने कहा, पापा, यहाँ एक joker है, जो की मोटा है, यह वाला देखिए, न, ऐसे तो दो है, और जो एक joker है, वो मोटा है, fat है, Mr. Yadav ने कहा, what is he doing, वो क्या कर रहा है, तब आकाश बोलता है, he is playing tricks, वो चाल चल रहा है, अपनी युक्टियों से, लोगों को हसा रहे के लिए, ठीक है, he is making people laugh, वो लोगों को हसा रहा है, अपनी अलग-अलग हरकतों से, अपनी चाल दिखा कर, ठीक है, तो आकाश बोलता है, Mr. Jain ने कहा, what is that monkey doing, वो monkey क्या कर रहा है, देखो, यहाँ यह monkey है न, यह क्या कर रहा है, तब शैला बोली, it is a small black monkey, it is riding on a bicycle, यह एक छोटा और काले रंग का monkey है, और यह bicycle, यानि की, जो cycle है, उसके उपर चला रहा है, वो चल रहा है, चला रहा है cycle को, ठीक है, Mr. Jaina बोले, कि अकाश, look at that man, what is he doing, Mr. Jaina बोले, अकाश से, अपने बेटे से, look at the man, अब उस आदमी को देखो, कि वो क्या कर रहा है, अकाश ने कहा, पापा, he is playing with a loin, वह एक शेर के साथ खेल रहा है, तो Mr. Jaina ने कहा, what is that other man doing, तो वो जो दूसरा आदमी है, वो क्या कर रहा है, तो वो बोला, यह, दूसरा आदमी यह था ना, ठीक है, दूसरा आदमी वो क्या कर रहा है, तो शैला बोली, पापा, he is playing with an elephant, पापा, वो एक elephant, यानि हाती के साथ खेल रहा है, ठीक है, फिर आगे क्या है, Mr. Jaina ने पूचा, after some time, the tigers are about to come, अब उसके कुछ समय बाद, जो tiger छीते हैं, वो आए, ठीक है, tigers jump through the ring of fire, जो tigers थे, वो ring of fire, यानि आग का गोला होता है, उसको बोलते हैं, हम ring of fire उसमें से उन्होंने jump किया वो जो गोला होता है ring of fire वो अंदर से बिलकुल खाली होता है उसके अंदर से वो jump करते हैं दूसरी तरफ निकलते हैं तो वो tigers ने से jump किया है अकाश बोलता है let us have some popcorn and an ice cream तो जो अकाश था वो बोलता है कि हम कुछ popcorn और ice cream खाते हैं तो शैला yes let's do that I feel hungry तो शैला ने कहा हाँ चलो ऐसा ही करते हैं मुझे भी भूख लग रही है मुझे भी भूख महसूस हो रही है ठीक है तो यह आपने देखा कि जो सरकस था उसमें कौन-कौन लोग नजर आए और जो लोग देखने गए थे उनके बीच में क्या-क्या बात चीत और आप इसको दुबारा से सुनिएगा और समझिएगा ठीक है और जो चीज समझना है आप मुझसे पुछेएगा thank you have a nice day